नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, अभी देखिए मैं सब्ज़ी कट कर रही हूँ। तो तीन चार मैंने ले लिया है टमाटर मीडियम साइज़ में और दो पीस ले लिया है ये प्याज। और आज बनेगा हमारा सब्ज़ी आलू पनीर। तो ये पनीर भी लेकर के आए थे, उनको अभी मैं निकाल लूँगी, उसके बाद धो लूँगी यहाँ पर। तो ये अभी अभी ही जस्ट लेकर के आए हैं, इससे पहले आए हैं नहीं, हम लोग सभी कोई गए थे घूमने के लिए, तो सभी साथ में थे, तो अभी अभी ही लेकर के आए हैं। फिर आए उसके बाद अपना कपड़ा उपड़ा चेंज कर लिए हैं। मैं साड़ी पहनी हुई थी, तो फिर मैं आ कर के घर में हाथ पैर धोने के बाद मैं साड़ी को खोल दी हूँ और ये सूट पहन ली है और उसके बाद मैं बैठ गई हूँ सब्ज़ी कट करने के लिए। आलू चढ़ा दिए हैं, आलू भी डालेंगे इसमें, तो बॉईल होने के लिए मैं चढ़ा दी हूँ, बाज़ार से ख़रीद करके लाई थी आलू, तो वो मैंने चढ़ा दिया कुकर में। दो सीटी हो जाएगा, फिर हमारा आलू पक जाएगा, क्योंकि मेरा कुकर में ना थोड़ा सा आ, पानी लीक होता है, इसलिए मैं थोड़ा सा पानी देती हूँ तो जल्दी ही हो जाता है और जल्दी गैस निकलता है। इसके कारण दो बार सीटी मरवाना पड़ता है, नहीं तो एक ही बार में पक जाता है आलू। तो यहाँ पर देखिए मैं पनीर कट कर ली हूँ, उसके बाद मैं टमाटर कट कर रही हूँ। सभी कट कर लेंगे तब तक हमारा आलू भी बॉईल हो जाता है और वो कुकर का जो गैस होता है सभी निकल जाता है। तो फिर मैं आलू भी छील लेती हूँ साथ के साथ में। अभी बच्चे खेल रहे हैं, सभी बच्चे भी गए थे मेरे साथ में, मतलब सभी बच्चे नहीं, रोशनी रोहनी नहीं गए थे, बस हम गए थे, रोहन गया था और चांदनी गई थी। तो फिर थके हरे आए हैं सभी कोई, अपना हाथ पैर धो लिए हैं और चांदनी हो नाश्ता कर रही है। सुबह में हम बनाए थे खाना तो वो खा रही है, हम सुबह से नहीं खाए हुए हैं। और यहाँ पर देखिए मेरा पनीर उनीर कट हो गया है, अभी मैं आलू छीलूँगी। आलू भी हो गया था, ठंडा हो गया था कुकर भी, तो मैं ले आती हूँ देखिए। और उतना ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ था, फिर भी हम पानी छू छू करके इसको हम निकाल लेते हैं। बस सीटी मतलब ये प्रेशर कुकर है तो इसमें से थोड़ा सा गैस नहीं ख़त्म हो जाता है निकल करके, तो फिर ये खुलता नहीं है। तो गैस ख़त्म हो गया था, फिर खुल गया, फिर ठंडा तो नहीं हुआ था आलू, इसको हम गरम गरम ही छील लिए थे। तो अभी हम सभी आलू को छील लेंगे, उसके बाद चलेंगे किचन में। तो जल्दी ही आज खाना बना रहे हैं, शाम का खाना है ये। तो रोज़ दिन तो होटल होता है, उसके कारण हम लोग को लेट सोना पड़ता है, कभी नौ बजे कभी दस बजे, लेकिन आज हम लोग जल्दी सोने की तैयारी कर रहे हैं, तो फिर जल्दी ही खाना बनाने की जुगाड़ मैंने लगा लिया है। अभी मैं खाना चढ़ा दी हूँ, खाना भी पक जाएगा तब तक हम ये सब्जियाँ सभी तैयार कर लेंगे, मसाला वगैरह सभी। तो खाना पक गया था, उसके बाद मैं यहाँ पर आ गई हूँ चढ़ाने के लिए। तो देखिए हम सरसों का तेल ही डालते हैं सब्ज़ियाँ में आजकल। तो ये सरसों का तेल ख़त्म हो गया था तो नया लेकर के आए थे, उसको हम डाल रहे हैं अभी पैकेट से खोल करके। तो दो डिब्बा में हम डाल देते हैं, एक डिब्बा में नहीं आटता है मतलब नहीं समाता है। तो दो डिब्बा में हम डाल देते हैं, थोड़ा सा प्लास्टिक से ही हम कढ़ाई पर ही डाल देते हैं। और उसके बाद दोनों डिब्बा में हम भर के रख देते हैं अपनी जगह पर और उसी से हम रोज़ दिन इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम तलने के लिए डाल रहे हैं, फ्राई कर रहे हैं। ये आ, क्या है, पनीर को पनीर को हम फ्राई कर रहे हैं, फ्राई करके ही पकाएँगे। तो पहले हम पनीर को फ्राई कर लेते हैं, उसके बाद हम आलू को करेंगे और टमाटर है ये सबको हम भूंज लेंगे, उसके बाद इसमें मसाला डालेंगे। तो देखिए आलू भी तैयार है, मटर भी हम छील लिए हैं, मसाला वसाला सभी तैयार कर रखे हैं। तो इसको हम छोटा छोटा थोड़ा सा कट कर रहे हैं। और ये ना लाल आलू है आजकल का, रोका मतलब ताज़ा आलू कोड़ा हुआ है, तो उसको हम लेकर के आए थे। ये आजकल इसको पकाएँगे ना ठंडा होने के बाद ये मतलब कठुआ जाता है बोलते हैं, वो हो जाता है, टाइट हो जाता है। तो फिर उसको हम फ्राई कर लेते हैं थोड़ा सा नमक डाल करके। पनीर आलू सभी को हम फ्राई कर लेते हैं। उसके बाद हम थोड़ा सा तेल डालते हैं इसमें और अभी हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो हम डालेंगे इसमें प्याज। तो देखिए प्याज व्याज तो सभी कट करके हम तैयार रखे थे, मिर्चा नहीं डाल रहे हैं फोरन में क्योंकि हम पीसे हुए हैं। और यहाँ पर देखिए हम प्याज डाल दिए हैं, इसको हम अच्छे से भूंज लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे टमाटर वगैरह। तो देखिए मैं लहसुन पीस रही हूँ, मतलब सॉरी लहसुन छील रही हूँ इसमें, मतलब पेस्ट बनाने के लिए। ऐसे पीसा हुआ मसाला तो तैयार ही रहता है, बस पेस्ट बनानी पड़ती है। तो यहाँ पर देखिए मैं मटर डाल रही हूँ पहले, उसके बाद हम थोड़ा सा इसको हल्का सा भूंजेंगे और डालेंगे टमाटर। तो टमाटर को पकने के लिए कुछ देर तक ढक देंगे इसको। हम अभी थोड़ा सा नमक डालेंगे इसमें पकने के लिए और इसको ढक देते हैं। तो पहले इसको हम मिला लेते हैं अच्छी तरह से और इसमें नमक डाल देते हैं और कुछ देर तक ढक के पकाएँगे। उसके बाद हम इसमें मसाला डालेंगे। इसके डबकने मतलब पकने तक हम पेस्ट वेस्ट तैयार कर लेते हैं। देखिए तो देखिए हम पेस्ट तो हम पीस लेते हैं और बाकी मसाले तो घर पर ही है उपलब्ध। हमारे पति जी खुद अपने हाथों से पीसते हैं उसको मिक्सी में, तो फिर हमको पीसना नहीं पड़ता है। और अभी हमारा सब्ज़ी मतलब खौलने वाला है। मसाला वसाला सभी भूंज दिए थे और उसके बाद पानी भी डाल दिए थे और यहाँ पर हम डाल दिए हैं पनीर और आलू जो हम फ्राई करके रखे हुए थे। तो वो सभी को मिला देंगे, कुछ देर तक ढक देते हैं, पक के तैयार हो जाता है। और हम उसमें दूध डाल देते हैं।
दूध चढ़ा देते हैं उसको गर्म करने के लिए। और अभी हम खाना निकाले हैं सभी के लिए। मतलब अभी कोई कोई बच्चा है ना, वो घर पर नहीं है कहीं कहीं गए हुए हैं तो हम लोग जितने भी घर पर हैं सभी के लिए मैं खाना निकाल रही हूँ और सभी को अभी खाएँगे और वो सब आ जाएँगे तब तक हम मतलब वो लोग भी आ जाएँगे और सभी कोई खा पी करके सो जाएँगे जल्दी ही। और ये देखिए सुबह का टाइम है, बच्चे को मैं खाना वाना खिला करके स्कूल भेजी थी, इनके पापा भी चले गए थे बाज़ार कुछ सौदे लेकर के आने के लिए और मैं अपने काम पर लग गई हूँ। यहाँ पर देखिए मिट्टी को अभी मैं कोड़ रही हूँ, बहुत ज़्यादा कोड़ूँगी क्योंकि मुझे आज तुलसी का पौधा है ना वो सूखते जा रहा है, उसका ज़मीन में जड़ में कुछ मिट्टी नहीं है तो इसकी वजह से वो सूखते जा रहा है तो मैं उसमें मिट्टी डालूँगी आज। तो ये सुबह सुबह का टाइम था, बच्चे आठ बजे लगभग चले जाते हैं स्कूल तो वो लोग स्कूल चले गए, उसके बाद ही मैं अपना काम शुरुआत की हूँ। तो देखिए अभी मैं इसको कोड़ूँगी कोड़ूँगी, ढेर सारे जमा कर लूँगी, उसके बाद ये सूप है ना उसके सहारे मैं उठा करके ले जाऊँगी और वहाँ पर डाल दूँगी। तो ये बड़ा बड़ा सा ढेला निकल रहा था ना, उसको मैं कोड़ कोड़ के उसको फोड़ भी रही थी। और आजकल इतना धूप होता है ना, उसकी वजह से गर्मी भी बहुत ज़्यादा लगता है, कोई भी काम करो तो। तो मैं यहाँ पर उठा लेती हूँ, उसके बाद मैं वहाँ पर ढालते जाती हूँ। देखिए बहुत ज़्यादा जड़ निकल गए हैं, मतलब बाहर हो गए हैं। अगर नहीं डालेंगे इसमें मिट्टी ना तो ये सभी पौधे मर जाएँगे, इसके वजह से मैं डाल दे रही हूँ। तो बहुत सारे लेकर के जाना पड़ता है तो सब जगह मैं डाल देती हूँ, जहाँ जहाँ पर पौधा है ना हमारे ये झंडा के किनारे किनारे सभी जगह मैं डाल देती हूँ। देखिए उसके बाद हम इसमें पानी छिड़क देंगे। तो पास में ही पानी है तो दिक्कत नहीं होता है, बस भर भर के लाना पड़ता है, टंकी पर भरा हुआ है, बस नल खोलो लेकर के आओ। तो यहाँ पर देखिए मैं पानी भरने आई हूँ, दो तीन बाल्टी लेकर के मैं इसमें डाल देती हूँ, बस ये हो जाता है अच्छा से। और इसी तरह से देते रहेंगे बराबर पानी तो ये अच्छे से गल जाएँगे मिट्टी और इसके जड़ में पड़ेंगे। तो मिट्टी डालने के बाद इसका जड़ में मिट्टी भी पड़ जाएगा और इसके लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, मतलब ग्रोथ भी होगा इसका, पौधे हरा भरा सा निकलेंगे। और यहाँ पर हम पानी डाल देते हैं पहले। हवा भी चल रही थी और कभी-कभी हवा भी चलता है बहुत ज़ोर से, और कभी-कभी तो इतना ज़्यादा धूप हवा नहीं चलता है तो गर्मी भी पता चलता है कि हाँ आज गर्मी है। तो यहाँ पर हम एक बाल्टी पानी डाल दिए, अभी दो तीन बाल्टी ला करके इसमें हम फटाफट डाल देंगे, उसके बाद आज छोड़ देंगे, दूसरे दिन फिर डालेंगे। ऐसे ही लगातार मतलब एक दो दिन कर कर के देंगे तो फिर ये जल्दी ही मतलब इसका मिट्टी जो है ना ढेला ढेला सा वो पिघल जाएगा। तो देखिए मैं भर भर के ला रही हूँ और उसमें हम अभी डालते जाएंगे। और यहाँ पर देखिए मुर्गियाँ भी बहुत आती हैं हमारे यहाँ, तो वो मैं पानी दे रही हूँ ना तो वहाँ पर आ रहे हैं। अभी मैं इसको फुला दूँगी पानी से, उसके बाद मैं अपना खाना वाना भी खा लूँगी। खाना भी अभी नहीं खाई हूँ मैं, पहले पानी में दे लेती हूँ, उसके बाद में।